Radhe Radhe, good morning everyone. तो मॉर्निंग का टाइम है और देखिए आज ना मुझे बहुत ठंड लग रही है सवेरे से, तो मैंने अपने कान्हा जी को भी गर्म कपड़े पहना दिए हैं और मेरी पूजा हो गई है। आज गोपाष्टमी है तो गाय माता की भी पूजा हो गई है और आज हम मैंने सोचा है कि आज मैं गौशाला जाऊंगी। तो गौशाला अभी थोड़ी देर बाद जाएंगे, मतलब थोड़ा धूप वगैरह निकल जाए तब जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक दिए को ना सुतली बांध के रख लिया है और ये पूजा की सामग्री यहाँ पे मैंने गेरू को भी गीला करके रख लिया है और सब चीज़ रख ली, पानी भर लिया एक डब्बे में ये सारी चीज़ें ले जाने के लिए। और एक Deepdan करूँगी मैं 365 बाती का।
कहाँ जा रहे हैं अपन लोग?
अपन जा रहे हैं गौ माता के पैर पड़ने, जहाँ से कृष्णा जी गाय चुराए थे और गाय
चुराए नहीं थे, चराए थे।
क्या?
जंगल लेके गए थे गाय कृष्णा जी पहली बार आज।
हाँ। फिर गाय उनसे खुश हो गई।
उनसे खुश हो गई बहुत।
फिर गाय उनसे खुश हो चुकी, फिर कृष्णा जी उन पे बैठ गए।
हम्म।
तो हम लोग निकल गए हैं गौशाला जाने के लिए और बच्चे बैठे हैं साथ में, तो बच्चों को लेके जा रहे हैं ताकि उन्हें भी समझ में आए कैसे पूजा की जाती है, गौ गौओं की कैसे सेवा की जाती है। तो आज हम इन लोगों को भी लेके आए हैं और ये जाने वाले हैं मेरे भतीजा भतीजी उस उनके घर, क्योंकि स्कूल स्टार्ट हो गए हैं, लेकिन यहाँ से हम लोग पूजा करके उसके बाद उन्हें उनके घर भेज देंगे। तो ये जबलपुर रोड में एक गौशाला है, नंदिनी गौशाला, और काफ़ी सारी गाय हैं यहाँ पे। तो ना अभी गाय की पूजा भी नहीं हो रही है, थोड़ी देर बाद होगी। तो सारी गाय जंगल से आ रही हैं और उसके बाद पूजा होगी। लेकिन हम लोग थोड़ा सा पहले आ गए थे तो हमने एक बछिया की हमने पूजा वहाँ कर दी थी और हम लोग ज़्यादा देर नहीं रुके थे क्योंकि बच्चों को छोड़ने के लिए जाना था।
कितनी सारी गाय।
तो यहाँ पे अंदर जो एक बछिया बंधी हुई थी, उन्होंने कहा कि इसका पूजन कर लीजिए क्योंकि बाकी गाय जो खुली थी वो काफ़ी ज़्यादा दौड़ रही थी और मारने को हो रही थी, इसलिए हमने एक छोटी सी बछिया का यहाँ पे पूजन किया है और मैंने उनके पैर धुलवाई हूँ। और घर से ही मैं पानी लेके जल लेके आई थी, तो यहाँ पे मैंने हल्दी कुमकुम टीका वगैरह लगा के उनका पूजन किया। और साथ ही हम गुड़ लेके आए थे, तो गुड़ हमने ना शुरू में ही दे दिए। एक जो अम्मा थी वो रख रही थी सब गुड़ को अभी खिलाने के लिए, तो हमने उन्हीं को पकड़ा दिए। तो कुछ खाने पीने की चीज़ें इनके लिए लाना चाहिए, खिचड़ी वगैरह के बना के ला सकते हैं तो वो लाना चाहिए, दाल लेके आना चाहिए, कुछ भी ऐसा जो गाय खा सकें। तो यहाँ पे मेरी भतीजी भी पूजन करने के लिए कह रही है और हमने सबने बच्चों को मैंने पहले पूजन करवाई हूँ और पहले मैंने करी और फिर उनको करवाई कि ऐसे ऐसे करना है। और साथ ही हमने वो जो छापे थे वो लगाए, जो मैं दिया लेके आई थी। हाथ के छापे हम लोग ने नहीं लगाए, वो दिए से ही हमने छापे लगाए। और ये लाल कलर की बच्चियाँ थी ना, इसलिए इसके इसमें समझ नहीं आ रहे थे अच्छे से छापे, लेकिन हमने बहुत अच्छे से पूजा की। और उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे Deepdan भी किया जो मैं दिया लेके गई थी अपना, तो तीन सौ पैंसठ बाती वाला। तो मैंने सोचा कि गौशाला में Deepdan करना बहुत अच्छा होगा, तो यहीं पे कर देती हूँ सबसे पहला Deepdan. तो मैं आज बच्चों को लेके गई थी, कारण था कि मैं चाह रही थी कि वो लोग भी देखें कि कैसे हमारे, हमारा कल्चर क्या है और हम लोग किस तरह से पहले पूजा वगैरह करते थे, कैसे हम गायों की सेवा करते थे। इसलिए मैं यहाँ पे मतलब अपने बच्चों को लेके गई थी और उनसे भी मैंने सामने से पूजा करवाई कि उन्हें आगे तक याद रहे ये चीज़ें और हर साल वो भी खुशी-खुशी आएँ हमारे साथ और इस तरीके से गाय की सेवा करें। लेकिन मैं आने वाले साल से मैं थोड़ी ज़्यादा देर के लिए यहाँ जाऊँगी और जैसे सब पूजन होगा, क्योंकि अभी थोड़ी देर बाद यहाँ पे पूजा स्टार्ट होगी, सारी गाय को बांधा जा रहा था और उसके बाद यहाँ पे पूजा हम मतलब शुरू होती, लेकिन हम लोग थोड़ी देर पहले ही करके आ गए। तो मतलब वो देखना थोड़ा और भी अच्छा होता है और बच्चों के लिए भी कि वो अपने कल्चर को आगे तक ले जा सकें और आगे तक बना के रख सकें। पहली बार ऐसा बना रहे थे और मेरे घर में मैंने बचपन से गाय देखी हूँ, तो हमारे यहाँ हाथ के हम लोग छापे लगाते थे और जो भैया थे जो हमारी गाय को लेके जाते थे चरवाहा, वो आ जाते थे मॉर्निंग से और आ, सारी गाय को ना वो तैयार करते थे बहुत अच्छे से, ऐसे नहलाना और उसके बाद वो छापे लगाना। तो हम भाई बहन बहुत अच्छे से छापे लगाते थे, तो मुझे ये चीज़ याद थी, लेकिन हमारे बच्चों ने अभी तक ये नहीं देखा है। तो मेरा मन था कि मैं उन लोगों को लेकर आऊँ और इस तरीके से दिखाऊँ, तो आने वाले साल में और भी अच्छे से वो लोग भी साथ में हमारे साथ मतलब पूरे मज़े से ये करेंगे। तो बहुत अच्छा लगा मुझे आज gopastmi me गऊ की सेवा करना और Deepdan करना। तो पहला Deepdan तो मेरा बहुत अच्छा रहा और यहाँ पे मैंने दीपक जला दी हूँ, तो बहुत मैंने जो कपूर डाल के रखी थी अच्छे से मेरा दीपक बहुत अच्छे से जल गया और मैंने गौशाला में ही ये Deepdan कर दी थी। तो आगे भी जो भी Deepdan मैं करूँगी वो आप लोगों के साथ शेयर करते जाऊँगी।
बराली इधर लाना फूल लाना।
तो अब जल्दी मिलती हूँ आप लोगों को ना नेक्स्ट वीडियो में और आगे की भी पूजा विधि वगैरह आप लोगों के साथ शेयर करूँगी मैं कैसे क्या करती हूँ।
फूल ला जल्दी से। हम्म।
पूरा कार्तिक महीने की पूजा तो मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर पाई, लेकिन कुछ कुछ मैं पूजा बीच बीच की आप लोगों के साथ आखिरी की शेयर करती रहूँगी। तो ये हो गया है मेरा Deepdan और यहाँ पे मैंने टीका वगैरह किया था इसमें दीपक में, और उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे Deepdan कर दिया।
हाँ ना थोड़ी सी तो छोटी है बस।
तो मेरी वीडियोस आप लोगों को कैसे लगते हैं प्लीज़ कमेंट ज़रूर किया करिए। आप लोगों के कमेंट का मुझे इंतज़ार रहता है ताकि मुझे समझ में आए कि आप लोगों को क्या पसंद आ रहा है क्या नहीं आ रहा है।
ये अपन Deepdan कर रहे हैं ना यार।
तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर किया करें। तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.
अच्छा ये इसलिए कर रहे हैं। कर दो बंद। नहीं सीधे मैं भी दिखा दूँ। अब।